आज के इस वीडियो में emitra kiosk के लिए और ऐसे परिवार जो कि खाद्य सुरक्षा योजना में शामिल हैं और उनके परिवार के कोई सदस्य राशन कार्ड में जुड़े हुए नहीं हैं, तो उन सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। इस प्रकार के राशन कार्ड के अंदर अगर नए जन्मे बच्चे का नाम जोड़ना है, नव विवाहिता का नाम जोड़ना है, तो ये सर्विस एक्टिवेट हो चुकी है। जब भी आप emitra के माध्यम से राशन कार्ड पोर्टल ओपन करेंगे और उसके बाद रिसिप्ट जनरेट करने के बाद ऐड मेंबर पे क्लिक करेंगे तो वहां पे मेंबर जोड़ने का ऑप्शन आ जाएगा। तो ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। लेकिन नाम जोड़ने से पहले कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारी है, वह पहले प्राप्त कर ले, उसके बाद ही emitra kiosk को नाम जोड़ना है, वरना फिर emitra kiosk समस्या में पड़ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये सर्विस तो एक्टिवेट है। जब भी आप यहाँ पे राशन कार्ड पोर्टल ओपन करेंगे तो वहां पे सर्विस भी मिलेंगी, लेकिन emitra dashboard पे अभी तक मैसेज नहीं मिला है। तो सभी emitra kiosk को नाम जोड़ने से पहले एक बार अपनी एलएसपी से कांटेक्ट करना है और वहां से कंफर्म कर लेना है। अगर एलएसपी आपको कहती है कि आप नाम जोड़ सकते हैं तभी आपको नाम जोड़ने हैं, क्योंकि जब ऑनलाइन आप देखेंगे तब तो सर्विस एक्टिवेट बता रही है, उसके अंदर कोई समस्या नहीं है, मैंने ओपन करके देखा है। लेकिन emitra dashboard पे अभी तक कोई भी मैसेज फ्लैश नहीं हुआ है। हो सकता है कि वीडियो अपलोड हो तब तक हो जाए, तो आप डैशबोर्ड पे देखते रहे। इसके लिए अपनी एलएसपी से कांटेक्ट कर ले। अगर आपकी एलएसपी अलाउ कर रही है, एलएसपी के पास हमसे पहले मैसेज पहुंच जाता है तो एलएसपी आपको बता देगी कि हाँ ये सर्विस सही में एक्टिवेट हो चुकी है, तो आप अपना नाम जोड़ सकते हैं। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट है। तो यहाँ पे नाम किस प्रकार से जोड़े जाएंगे, तो नवविवाहिता का नाम जोड़ना और नए जन्मे बच्चे का नाम जोड़ने दोनों ही अलग प्रोसेस है। नवविवाहिता का नाम जोड़ने के लिए सबसे पहले पीयर से एनओसी जारी करनी होगी। एनओसी के बाद ऑनलाइन अप्लाई करके ऐड मेंबर होगा। इसके अलावा जो नए जन्मे बच्चे का नाम है वो जन्म प्रमाण पत्र बनने के बाद ही ऐड होगा। तो ये किस प्रकार से ऐड किए जाते हैं इसके बारे में ऑलरेडी हमारे सभी वीडियो बने हुए राशन कार्ड से जुड़े हुए, तो इसी वीडियो के नीचे मैं लिंक दे दूंगा, उस लिंक पे राशन कार्ड के सभी वीडियो मिल जाएंगे, उन वीडियो को देख ले और उस प्रोसेस को फॉलो करके आपको नाम जोड़ना है। तो मैंने जब ये देखा है तो सर्विस एक्टिवेट है और नाम जुड़ रहे हैं। फिर भी अपनी एलएसपी से एक बार कंफर्म कर ले, एलएसपी कहे कि आप जोड़ सकते हैं तो आप ये नाम बिल्कुल जोड़ सकते हैं, कोई भी समस्या आपको नहीं है। तो ये सबसे पहले मैंने अपडेट दी है कि सर्विस एक्टिवेट हो चुकी है और नाम जुड़ना प्रारंभ हो चुके हैं। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना है, जिससे कि ऐसे ही और वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो बाय बाय दोस्तों।